हेलो एवरीवन, कैसे हैं सब लोग? मुझे पता है जेई 2024 बैच के बच्चे तो आज काफी खुश होंगे क्योंकि सिलेबस जो रिड्यूस हो चुका है, सिलेबस जो रिड्यूस हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन उसके पहले एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है, उसके बारे में बात करूंगा, फिर सिलेबस की तरफ चलते हैं। nta का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है जिसमें उन्होंने जो फॉर्म्स है, एप्लीकेशन फॉर्म्स आपके एग्जाम के, वो स्टार्ट हो चुके हैं। उसके रिगार्डिंग एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आ चुका है। तो डेट्स है फर्स्ट नवंबर से थर्टीएथ नवंबर तक आपको फॉर्म फिल करने हैं और काफी अलर्ट रह के फॉर्म फिल करने हैं, आपको कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है फॉर्म फिल करते वक्त। तो काफी अच्छी तरीके से उसको देख के उसको फिल कीजिए। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स और दिए हैं। तीन दिन पहले आपको एडमिट कार्ड मिल जाएगा और एग्जाम के डेट तो आपको पता ही है, बिटवीन 24 जनवरी एंड 1 फरवरी 2024। तो ये एग्जाम का फर्स्ट सेशन के डेट्स आपको पता है। उसके अलावा कुछ और चीजें यहाँ पे गिवन है, जैसे कि पेपर में आपको 20 questions from section A, section B में 10 क्वेश्चन न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप होते हैं। ये सारी चीजें आपको ऑलरेडी पता है। सबसे इंपॉर्टेंट बात है ये जो डेट्स गिवन है वो वाला पार्ट, तो उसके रिगार्डिंग आपको काफी इंपॉर्टेंट पार्ट जो है इसको अलर्ट रह के फॉर्म फिल करना है और आपको पता होना चाहिए कि उसमें आप क्या-क्या फील कर रहे हो ताकि आपकी कोई भी गलती ना हो। तो ये था आपका पहला इंफॉर्मेशन, पहला आपका जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था उसके बारे में मैंने आपको बताया। अभी हम चलने वाले हैं आगे की तरफ, and that is syllabus for JEE Main paper 1 B BTech mathematics physics and chemistry for JEE Main 2024। तो 2024 के लिए सिलेबस क्या है उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो आज हम मैथ्स के बारे में, मैथ्स के सिलेबस के बारे में बात करने वाले हैं। मैंने हर टॉपिक में यहाँ पे रेड पेन से यहाँ पे लिखा है कि जो जो पार्ट कट हो चुका है सिलेबस से, जो कट हुआ है, और ये जो ऑलरेडी उन्होंने गिवन है यहाँ पे वो वाला पार्ट इंक्लूडेड है। तो सिर्फ जो रेड पेन से मैंने लिखा है वो वाला पार्ट ओमिट हो चुका है, मतलब वो वाला पार्ट इसके बाद नहीं आएगा एग्जाम में। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सेट्स रिलेशन एंड फंक्शन से। सेट्स रिलेशन फंक्शन में से कोई भी पार्ट ओमिट नहीं हुआ है, मोस्टली सब कुछ जो पहले से था वो एज इट इज है। उसके बाद complex number and quadratic equation में ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी ये वाला पार्ट जो है वो कट हो चुका है, और square root of a complex number ये वाला पार्ट भी कट हो चुका है। बाकी का पार्ट एज इट इज है। Square root of complex number अब नहीं आएगा और ट्रायंगुलर इनइक्वालिटी वाला पार्ट भी आपको यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा। उसके बाद <clears throat> आपका जो है मैट्राइसेस एंड डिटर्मिनेंट, तो मैट्राइसेस एंड डिटर्मिनेंट में प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट वाला पार्ट जो है वो कैंसिल आउट हो चुका है, बाकी ऑलमोस्ट पार्ट जो है वो एज इट इज आ चुका है। प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट इसके बाद नहीं आएगा। परम्यूटेशन ऑफ कॉम्बिनेशन में कोई भी चेंज नहीं है। Binomial theorem and simple application में प्रॉपर्टीज ऑफ बाइनोमियल कोएफिशिएंट जो थे, जिसमें काफी सारे शॉर्टकट्स लगते थे, वो वाला पार्ट ओमिट कर दिया है। तो अभी जो क्वेश्चंस आएंगे वो सिंपली बाइनोमियल थ्योरम जो जनरल टर्म है, मिडिल टर्म है, उसी के ऊपर सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन आने वाला है। तो प्रॉपर्टीज ऑफ बाइनोमियल कोएफिशिएंट अब नहीं आएगा। उसके बाद सीक्वेंस एंड सीरीज में शॉकिंगली सीरीज का पार्ट ओमिट किया है। यस, एजीपी यानी कि अरिथमेटिक को geometric progression, summation R, summation R square, R cube वाले जो भी फॉर्मूले थे वो वाला पार्ट और उससे रिलेटेड सीरीज के जो भी, जो कि काफी हाई वेटेज में क्वेश्चन आते थे, वो वाला पार्ट पूरी तरीके से ओमिट किया है। उसके अलावा सिर्फ एपी, जीपी, उसके बाद एएम, जीएम, अ, का जो पार्ट है वो वाला पार्ट आपको सिलेबस में रहेगा। उसके बाद लिमिट कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी में <clears throat> टेंजेंट एंड नॉर्मल का पार्ट पूरी तरीके से निकाल दिया है और रोल्स थ्योरम और एलएमवीटी का पार्ट जो मीन वैल्यू थ्योरम्स थे वो दो एप्लीकेशन आपको अब AOD that is application of derivative में नहीं मिलेंगे। सिर्फ आपको increasing decreasing function, maxima minima, rate of change वाला जो पार्ट है वो वाला पार्ट रहेगा। टेंजेंट नॉर्मल अब नहीं रहेगा। उसके साथ रोल्स थ्योरम और एलएमवीटी ये वाला पार्ट भी नहीं रहने वाला। तो काफी चेंजेस हो चुके हैं। इसके बाद मैं बताना चाहता हूं कि integral calculus that is integration में कुछ भी मेजर चेंज नहीं है। सिर्फ डेफिनेट इंटीग्रेशन में लिमिट एज सम के कुछ क्वेश्चन आ रहे थे लास्ट ईयर, उसके लास्ट ईयर, वो वाला पार्ट भी कैंसिल हो चुका है। तो लिमिट एज सम के क्वेश्चन अब नहीं आएंगे डिफरेंस, अ, डेफिनेट इंटीग्रेशन में, वो वाला पार्ट चला गया है। डिफरेंशियल इक्वेशन में <clears throat> सारा पार्ट एज इट इज है, सिर्फ फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन का जो स्टार्टिंग में इनिशियल पार्ट था फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंशियल इक्वेशन वाला, वो वाला पार्ट जो है वो ओमिट कर दिया गया है। So formation of differential equation नहीं रहेगा, उसमें बाकी सारी जो है homogeneous equation, linear differential equation या वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म, ये सारे फॉर्म्स रहेंगे, फॉर्मेशन वाला पार्ट नहीं रहेगा। उसके बाद हम आते हैं कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की तरफ। उसमें स्ट्रेट लाइन में <clears throat> ट्रांसलेशन ऑफ एक्सिस, उसके बाद family of lines, equation of angle bisector, ये दो तीन टाइप के जो थे उनको भी निकाल दिया गया है। उनमें सबसे बड़ा इशू ये था कि कुछ डेरिवेशंस या कुछ फॉर्मूले थे जो बहुत बार याद नहीं रहते थे। तो ये अच्छी बात है कि इक्वेशन ऑफ एंगल बाइसेक्टर का पार्ट या फैमिली ऑफ लाइंस जिसके ऊपर एक आधा क्वेश्चन आता था या ट्रांसलेशन ऑफ एक्सिस, वो वाला पार्ट पूरी तरीके से ओमिट कर दिया गया है। उसके बाद सर्कल एंड कोनिक सेक्शन, ये सरप्राइज था फिर से। Equation of tangent and condition, tangent के इक्वेशन तो टेंजेंट के इक्वेशन नहीं है तो नॉर्मल के भी नहीं रहेंगे, और कंडीशन ऑफ टेंजेंसी जिसके ऊपर भर भर के क्वेश्चन आते थे तो वो वाला पार्ट भी ओमिट कर दिया गया है। अब यहाँ पे सर्कल और कोनिक्स में बाकी का जो पार्ट है उसी के ऊपर आपको क्वेश्चंस आने वाले हैं जेई 2024 में। उसके बाद थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में सबसे सबसे शॉकिंग वाला पार्ट, प्लेन का कंप्लीट पार्ट निकाल दिया गया है। यस, कंप्लीट प्लेन का पार्ट जो है वो ओमिट कर दिया गया है। प्लेन इसके बाद आपको एग्जाम में नहीं आएगा। थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में बेसिक थ्री डी ज्योमेट्री आएगा और लाइन के क्वेश्चन आएंगे। लाइन का जो पार्ट है वो दिया हुआ है यहाँ पे, shortest distance between the lines, skew lines, angle between the intersecting line, equation of line, ये सब कुछ आएगा, लेकिन प्लेन वाला पार्ट इसके बाद नहीं आएगा। तो प्लेन का पूरा पार्ट शॉकिंगली पूरा ही रिमूव कर दिया है, जिसके ऊपर बहुत क्वेश्चन आते थे। तो अब पता नहीं ये चीजें जो है ये काफी चेंज होने वाली है। स्ट्रैटेजी भी आपको चेंज करनी पड़ेगी। स्ट्रैटेजी के ऊपर मैं थोड़ी देर के बाद आऊंगा, पहले सिलेबस के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद आपको <clears throat> वेक्टर वाला जो पार्ट है, वेक्टर में scalar triple product and vector triple product, ये वाला पार्ट भी कैंसिल हो चुका है। तो सिर्फ बेसिक वेक्टर का जो पार्ट है उसमें scalar product triple, scalar product और वेक्टर प्रोडक्ट, उसके बाद कंपोनेंट वाला पार्ट, लेकिन स्केलर ट्रिपल और वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट जो है ये वाला पार्ट भी आपका चला गया है। वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट भी नहीं आएगा और स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट भी नहीं आएगा। उसके बाद आपका जो स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोबेबिलिटी है उसमें से Bernoulli trials and binomial distribution का एक छोटा सा पार्ट था, वो वाला पार्ट भी उन्होंने हटा दिया है, तो वो वाला पार्ट भी अभी नहीं आएगा। एंड uh, <clears throat> उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री में हाइट एंड डिस्टेंस वाला पार्ट एंड ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन वाला पार्ट, हाइट एंड डिस्टेंस के काफी क्वेश्चंस आते थे, तो वो वाला पार्ट पूरी तरीके से निकाल दिया है और हाइट ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन वाला पार्ट भी इसके बाद नहीं आएगा। और इसके बाद और एक सरप्राइजिंगली एक और टॉपिक था वो जो निकाल दिया है, उसका नाम है मैथमेटिकल रीजनिंग का पार्ट। मैथमेटिकल रीजनिंग ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक पूरी तरीके से निकाल दिया है। इसका एक क्वेश्चन ऑलमोस्ट हर शिफ्ट में आता था, तो मैथमेटिकल रीजनिंग इसके बाद नहीं आएगा जेई में। तो ये एक बात है कि यहाँ पे जो जो सिलेबस है जेई का वो काफी ज्यादा अलाइन करने की कोशिश है एनसीईआरटी से। तो एनसीईआरटी का जो रिड्यूस सिलेबस है उससे ये काफी मिलता जुलता है अभी, उसी के हिसाब से इसका इंपैक्ट क्या जेई एडवांस पे होगा, तो यस डेफिनेटली इसका इंपैक्ट जेई एडवांस पे होने वाला है। तो यहाँ पे height and distance, trigonometry equation और मैथमेटिकल रीजनिंग का पूरा पार्ट, ये वाला पार्ट भी ओमिट हो चुका है। तो इन ऑल आपका जो भी पार्ट है, इसके अलावा फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी पार्ट है जो केमिस्ट्री में मेजरली कुछ टॉपिक्स डिलीट हुए हैं, फिजिक्स में कुछ पार्ट डिलीट हुआ है। But talking about maths, maths में मुझे पर्सनली ऐसा लगा कि प्लेन वाला जो पार्ट था वो काफी हद तक इंपॉर्टेंट था, वो नहीं है। मैथमेटिकल रीजनिंग में एक इजी लेवल का क्वेश्चन आता था जिससे चार मार्क्स आपको मिलते थे, वो नहीं है।
अब थोड़ा सा स्ट्रेटेजी में चेंज करना पड़ेगा। आ, पिछले दो साल से मैट्रिसेस डिटर्मिनेंट के ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसके ऊपर फोकस करना पड़ेगा। उसके बाद आपका जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का सेक्शन है मेजरली मुझे लगता है उसको एक मीडियम वेटेज था पिछले दो तीन सालों से, अब उसका वेटेज थोड़ा बढ़ेगा क्योंकि जो वेक्टर और थ्री का वेटेज था उसमें मेजर पार्ट चला गया है, तो उसमें से कम क्वेश्चन आएंगे और ज्यादा क्वेश्चन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से आएंगे और कैलकुलस से आएंगे। तो ये थोड़ा सा स्ट्रैटेजी आपको बना के उसको आगे लेके जाना पड़ेगा। स्ट्रैटेजी पे जरूर एक वीडियो मैं बनाऊंगा, उसके लिए आपको कमेंट करना पड़ेगा कि स्ट्रेटेजी किस तरीके से होनी चाहिए। स्ट्रेटेजी का वीडियो अगर चाहिए तो कमेंट कीजिए मुझे, मैं स्ट्रेटेजी का एक वीडियो आपको बना के दूंगा। तो ये सिलेबस का आज का वीडियो काफी इंपॉर्टेंट था, रिड्यूस सिलेबस का, और इसका जो पीडीएफ है ये पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेक कर सकते हो कौन सा पार्ट रिड्यूस हुआ है ये भी मैं इसमें बता दूंगा। तो thank you very much. Channel को अगर Subscribe नहीं किया होगा तो Subscribe जरूर कीजिए और अच्छी तरीके से पढ़ाई कीजिए। Thank you very much, all the best.